हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ तुलिका और Cook_With_Tulika में आपका स्वागत है। आज मैं बनाऊंगी बहुत ही झटपट बनने वाली Manchurian. तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। इसे मैंने चाउमीन के साथ सर्व किया है। चाउमीन की रेसिपी मैं दूसरे वीडियो में अपलोड करूंगी। यहाँ मैंने पत्ता गोभी लिया है जिसे मैंने घिस लिया है और इसमें नमक डालकर 10-15 मिनट के लिए छोड़ दिया था, जिससे कि इसका सारा पानी निकल जाए। इसके बाद मैंने पत्ता गोभी के पानी को निचोड़ दिया है और इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया। अब सेम बाउल में बारीक कटे हुए प्याज, शिमला मिर्च और गाजर, काली मिर्च, बारीक कुटा हुआ जिंजर गार्लिक, 2 चम्मच कॉर्नफ्लोर, 1 चम्मच मैदा, थोड़ा सा शेजवान सॉस डाल लिया है। अब इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इनके छोटे-छोटे बॉल्स बना लेंगे। आप देख सकते हैं कि अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। अब हाथ में थोड़ा सा तेल या पानी लगाएंगे और इसके चिकने चिकने छोटे छोटे बॉल्स बना लेंगे। इस तरह से हमें इसे प्रेस कर कर के बॉल्स बनाना है ताकि तलते समय ये बिखरे ना। बॉल्स के साइज को आप अपने हिसाब से छोटे बड़े रख सकते हैं। सारे बॉल्स के साइज को हम एक ही साइज के रखेंगे। आप देख सकते हैं कि हमारे बॉल्स जो हैं वो बनकर बिल्कुल तैयार हैं। तो अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। मैंने सारे बॉल्स को एक ही साइज़ के बनाए हैं। अब चलिए इसे फ्राई करते हैं। फ्राई करने के लिए कढ़ाई में मैंने तेल डाला है। जब तेल गरम हो जाए फिर इसमें हम Manchurian बॉल्स को डालेंगे और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। जब ये थोड़ा सा नीचे से पक जाए फिर हम इसे टर्न करेंगे, नहीं तो बॉल्स टूट जाएंगे। और हम इसे उलट-पुलट कर गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। Manchurian फ्राई हो चुका है। आप देख सकते हैं कि ये कितने क्रिस्पी और सॉफ्ट बने हैं। अब एक मैंने पैन लिया है, उसमें 1 चम्मच बटर, बारीक कटे हुए अदरक, लहसुन, हरी मिर्च और प्याज डाला है। और एक बाउल में मैंने सोया सॉस, टमाटो सॉस और थोड़े से शेजवान सॉस लिया है। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब प्याज जो है वो हल्के से भून चुके हैं। अब इसमें हम सॉस को डालेंगे और यहाँ एक पैकेट मैंने मैगी मसाला डाला है, जिससे कि Manchurian का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और फिर हम इसमें पानी ऐड करेंगे।
उस स्टेज पे हम इसमें ब्लैक पेपर और मिक्स हर्ब्स डालेंगे और इसे अच्छी तरह से उबाल आने देंगे। फिर इसमें वन टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर की स्लरी ऐड करेंगे। जब ये उबल जाए तब इसमें Manchurian ऐड करेंगे। Manchurian डालने के बाद इसे एक से दो मिनट के लिए और उबाल लेंगे। जब ये रेडी हो जाए तब इसमें स्प्रिंग ऑनियन ऐड करेंगे और इसे उतार लेंगे। अब ये सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। So serve it and enjoy it. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.